क्या आपने कभी ऐसी फिस को देखा है जो कि बिल्कुल ट्रांस्पेरेंट होती है और इसी के साथ वैं मिट्टी में भी छुप जाती है जिसे देख पाना बिल्कुल ही impossible होता है और क्या आपने कभी ऐसी तितली को देखा है जो कि एक पेड से गिरे हुए सुखे पत्ते की तरह दिखाई देती है तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए दुनिया के दस ऐसे इन्वीजिबल एनिमल के बारे में बताऊंगा जिनके बारे में आपने आपसे पहले कभी नहीं सुना होगा और इसी टोप 10 इन्वीजिबल एनिमल के लिस्ट में एक ऐसा भी क्रेचर है जो कि एक टूटी हुई लकडी पर बैटने के बाद भी दिखाई नहीं देता कि है कोई लकडी है या कोई चीज तो गाईज वीडियो को एंट तक जरूर देखें क्योंकि आज की इस वीडियो में आप सभी को बहुत ही जादा मज़े आने वाले हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आपनी आज की इस वीडियो को जिसमें नमबर टैन पर है लैप्टो सीफलस गाईज आप में से बहुत सारे लोगों ने देखा होगा कि मचली जब अंडे देती है तो उन अंडों में से कुछ बच्चे ही सर्वाइव कर पाते हैं क्योंकि बाकी के बच्चों को कोई और मचलिया ये दूसरे बड़े जानवर खा जाते हैं लेकिन लैप्टो सीफलस समुंद्र का एक ऐसा जीव है जो कि खुद को छिपाने में सबसे ज़्यादा एक्सपर्ट है यह जीव एक ऐसा जीव है जो कि दिखने में बिलकुल मचली की तरह लगता है लेकिन यह कोई मचली नहीं है जब यह अंडों से भाहर निकलते है तो इन्हें दूसरे समुंद्री जीवों से बहुत जादा खतरा होता है लेकिन अंडे से बाहर आते हैं इनकी पूरी बोडी transparent हो जाती है यह बच्चे तीन महिने तक है ऐसे transparent रहते हैं जब यह तीन महिने के बाद इस काबिल हो जाते हैं कि यह अपनी हिफाज़त खुद कर सकते हैं तो यह अपनी normal condition में आ जाते हैं यह एक ऐसा survival technique है जो कि इन्हें natural ही मिलती है जिसका इस्तमाल करके है जीव लंबे समय तक जिन्दा रह पाते हैं Guys सोचने की बात तो यह है कि इनकी पूरी body जहां तक कि organ भी transparent हो जाते हैं जिसे पानी में दूसरे बड़े जीव को भी दिखाई भी नहीं देते हैं Number 9 पर है leaf insect Guys अगर आपको statue बनने के लिए बोल दिया जाए तो आप बिना हिले कितनी देर तक खड़े रह सकते हैं हमेंसे 99% लोग थोड़ी देर में हिलने लगेंगे क्योंकि हम अपनी body पर इतना control नहीं कर पाते लेकिन leaf insect एक ऐसा जीव है जो कि बिल्कुल भी move नहीं करता इन्हें देख कर तो कोई भी इंसान धोका खा जाए क्योंकि यह बिल्कुल पत्ते की तरह दिखाई देते हैं यह जब भी किसी पेड़ के पत्तो पर बैटे होते हैं तो normally लोग इने नहीं पैचान पाते कि यह कोई पत्ता है या कोई जीव दरसल यह बहुत से जंगली जानवरों और पक्सियों का फैवरेट फूड है इसलिए इसे अपनी लाइफ बचाने के लिए ऐसा करना पड़ता है जरा सभी खत्रा महसूस होने पर यह बिल्कुल स्टैचू बन जाता है जिससे किसे कोई देखना पाए यह है एक हार्मलेस इंसेक्ट है और इनका खाना पीना पेड़ों पर आने वाले फलों से होता है यह अपनी पूरी लाइफ पेड़ो और पत्तो पर ही गुजार देते हैं और इनके बच्चे भी बहुत ही कम मुमेंट करते हैं गाईज अगर आप इसे दुनिया का सबसे बहतरी चिपने वाला जीब कहें तो गलत नहीं होगा क्योंकि यह पेड़ों पर इस तरह से छिपता है कि इसे धून पाना बिल्कुल impossible हो जाता है इसे पेड़ पर ढूनने के लिए आपकी आनके बिल्कुल तेज होनी चाहिए तबी आप इसे पेड़ पर ढून पाएंगे यह जीबसी दीखने वाली छिपकली मेडागास कर आईलेंड पर पाई जाती है और ये बहुत से अलग-अलग कलर में भी पाई जाती है ये पेड़ पर लगे सुखे पत्तू की तरह दिखाई देती है जिससे इसे पेड़ पर ढूण पाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है और इतना ही नहीं है गीको एन्वारिमेंट के हिसाब से अपने कलर भी चेंज कर सकती है गीको की इसी इन्वीजिबल पावर की वज़े से इसे खाना डूनने के लिए कहीं और नहीं जाना पड़ता बलकि इसका खाना खुद इसके पास चल कर आता है क्योंकि छोटे-मोटे कीडो को इसका ऐसा कलर होनी की वज़े से भी दिखाई नहीं देती जिसे ये उन कीडो का सिकार करती और अपना पेट भरती है समुंदर में जितने भी छोटे-छोटे क्रेचर होते हैं उन्हें सर्वाइब करना बहुत ज्यादा मुस्किल होता है क्योंकि कोई भी बड़ा जीवी ने आसानी से अपना सिकार बना सकता है पिग्मी एक बहुत ही छोटा सा सी एनिमल है जो कितने छोटे होते हैं कि इनका साइज सिर्फ 2 सेंटी मीटर का ही होता है तो फिर आप खुदी अंताजा लगा सकते हैं कि एनिमल कितना छोटा होगा यह सी क्रेचर जापान इंडोनेशिया और नोर्थ उस्टिलिया में देखने को मिलते हैं यह समुन्दर में 10 से 40 मीटर की गहराई पर पाय जाते हैं यह जानवर छिपने में इतने एक्सपर्ट होते हैं कि इसे इनसान तो दूर जानवर तक नहीं देख पाते यह अपनी ज़्यादतर लाइब सी प्लांट्स पर ही गुजारते हैं और यह अपनी बाड़ी का कलरों सेफ इसी तरह से कर लेते हैं जिस तरह से प्लांट का कलरों सेफ होती है इसे ढून पाना नामूम की नहीं अगर आप प्लांट को भी हाथ में पकड़ लेते हो तो भी यह क्रेचर आपको दिखाई नहीं देगा जब साइंटिस्ट ने इस क्रेचर को ढूंडा था तो उन्हें लगता था कि यह सिर्फ दो ही कलर बदल सकता है येलो विद ओरेंज बंस और ग्रीन विद रेड वॉम लेकिन 2014 में दो बेबी प्रेग में सी हार्स पर एक्सपेरिमेंट किया गया और एक परपल सी प्लांट को एक्वेरिम में रखा गया सर्प्राइजली इन्होंने भी अपना कलर परपल कर लिया जिसे देगने के बाद साइंटिस्ट भी सॉक्ट रह गए नमबर सिक्स पर है इस्टन स्क्रेच आउल यह आउल बहुत ही चालाग सिकारी है जो कि किसी भी सूखे हुए पेड़ पर बैट कर इन्विजिबल हो सकता है जब यह किसी पेड़ पर बैटे होते हैं तब इसके पंकों की वज़े से देख पाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है और अगर इससे गोर से ना देखा जाये तो यह देखने पर बिल्कुल स्पैडर की तरह ही लगता है यह क्रैब्स कैलिफोर्निया, थाइलेंड, फिलिपिन्स, माल दिफ्स, इंडोनेशिया और मलेशिया में भी पाय जाते हैं बायलोजिस्ट के हिसाब से एक क्रैब बहुत से सी अनिमल्स के लिए एक बहुत ही टेस्टी फूड है इसलिए इस क्रैब का सिकार करने के लिए बहुत से बड़े सी क्रेचर घूमते रहते हैं लेकिन इसकी बोड़ी बहुत ही अन्यूजियल होती है इसकी पूरी बोड़ी पर बहुत से अजीब से बाल होते हैं इसे देखने के बाद इसे कोई पहचान भी नहीं पाएगा कि यह कोई जानवर है यह देखने में बिल्कुल एक प्लांट की तरह लगता है और ऐसा ही नहीं है, शिर्फ दिखने में प्लांट नहीं है इनकी मदद से एक क्रैब अपना कलर भी चेंज कर सकता है जैसे यह किसी प्लांट के पास में जाता है, थोड़ी देर बाद ही है डिसी अपेर हो जाता है क्योंकि यह खुद का कलर उस प्लांट की तरह कर लेता है इसलिए श्क्रैब को समुदर में देखना लगबग नामुम्किन है इस फिस को स्ट्रों फिस के नाम से भी जाना जाता है यह मचली देखने में बहुत ही अजीब और ड्रावनी लगती है इस मचली की परजाती का नाम डेविल्स है जिसका मतलब सैतानिया या डेविल्स होता है जो कि इस फिस को देखने के बाद इसका फेस बिलकुल डेविल्स की तरह ही लगता है इस फिस के गायब होने का तरीका बहुत ही यूनीक है यह फिस जहां पर भी बैटती है वहां के आसमान का कलर और जहां तक कि उस जगे के पैटरन को भी अपनी बाड़ी पर कॉपी कर लेता है और इस फिस के सरीर पर दूसरे फिस की तरह ही poison gland होते हैं जो कि इसकी सुरक्षा के काम आते हैं यह खुद को छिपा कर इसलिए रखती है जिससे की खुद को दूसरे समंद्री जीवों से बचा सके और जब उसको खत्रा महसूस होता है तो यह अपने colorful fins को बाहर निकाल लेती है जिससे की सिकारी को डरा कर भगा सके इस fish का जहर इतना खतरनाक नहीं होता कि यह किसी इंसान की जान ले सके गाइस यह बफ टिप मोथ दुनिया के सबसे ज़्यादा invisible होने वाले creatures में सहिक है इसकी सबसे बड़ी वज़य यह है कि इसका save बिलकुल एक कटी हुई लकडी की तरह दिखाई देता है जो आप जिस creature की वीडियो और photos देख रहे हो इसे देखकर जादतर लोग एक लकडी ही समझे होंगे लेकिन यह कोई लकडी नहीं है बलकि एक insect है इसके आगे और पीछे का color ही है जिससे देखकर लगता है कि यह कोई कटी हुई लकडी का तुकड़ा है यह जादतर guidance और जंगल में ही पाई जाते हैं और यह June जुलाई के महीनों में ही जादा दिखाई देते हैं यह पूरी सर्दी किसी पेड़ी के अंदर छिपके गुजारते हैं और इनके पर भी होते हैं जब भी अपने पर को खोलता है तो इसे आसानी से देखा जा सकता है नमबर टू पर है दा राइट आइस फ्लाउंडर फ्लाउंडर एक फ्लेट फिस की तरह है जो बिलकुली ट्रांस्परेंट फिस होती है इस फिस को पानी में तहरते समय इसकी आरपार देखा जा सकता है और यह फिस ज़्यादा तर समुन्दर के तल में पाई जाती है इसलि एक लारवा होता है लेकिन एडल्ट एस तक पहुचते पहुचते इसका साइज बहुत बड़ा हो जाता है यह समुन्दर के तल में तहरते तहरते बैकग्राउंड के हिसाब से अपना कलर भी चेंज कर सकती है तो फाइनल अब बात करते हैं नमबर वन के बारे में जिसमें नमबर वन पर है ओक लीव बटरफलाई काईस आप लोगोंने अपनी लाइफ में बहुत सारी तितलियों को देखा होगा लेकिन आपने इस इन्वीजिबल तितली को कभी नहीं देखा होगा जब आप इसको पहली बार देखो गए ते आपको सिर्फ एक सुका हुआ पत्ता पर गिरे रहते हैं और यह तितली अगर उन पत्तों में बैट गई तब तो इसको ढूनना आपको और भी ज्यादा मुश्किल हो जाएगा यह बटरफलाई नेपाल चाइना भूटान थाइलेंड और वियतनाम में पाई जाती है इस बटरफलाई के पंक बाहर से तो सूखे पत्ते की तरह लगते हैं लेकिन अंदर से बहुती कलरफूल और देखने में बहुती ब्यूटिफुल लगते हैं वैसे आपको इन टोप 10 इन्वीजिबल एनिमल्स में से सबसे बैस्ट एनिमल या क्रेचर कौन सा लगा और क्या आपने इन सभी एनिमल्स में से किसी भी एक एनिमल को अपने रियल लाइफ में देखा है तो यह आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और सेर कर देना अपने फ्रेंड और फैंबली के साथ जिससे उन्हें भी दुनिया के 10 एनिमल्स के बारे में पता चल सके तो मि